Hey guys, welcome back to the ScreenSavvy. आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ Agent Sai, एक तेलुगु मूवी। ये मूवी 2019 में रिलीज हुई थी। आईएमडीबी ने इसको रेटिंग दी है 8.3। ये एक कॉमेडी मर्डर मिस्ट्री मूवी है। बहुत सारी unknown dead bodies railway line के पास मिल रही है। जब इनको एक लोकल डिटेक्टिव ने इन्वेस्टिगेट करना स्टार्ट किया तो उसी का उन डेड बॉडीज के साथ इन्वॉल्वमेंट प्रूव हो गया। अब ये कैसे अपनी जान बचाएगा और उन मर्डर्स को रोक पाएगा, यही इस मूवी में दिखाया गया है। अब बिना टाइम वेस्ट किए स्टोरी स्टार्ट करती हूँ। तो स्टार्टिंग में अथरे को उसके गांव अर्जेंटली बुलाया गया है क्योंकि इसकी मॉम की डेथ हो गई है। पर जब तक ये गांव पहुंचा वो लोग अंतिम संस्कार कर चुके थे। अब मूवी टू इयर्स आगे जाएगी। यहाँ अथरेया एक डिटेक्टिव एजेंसी चला रहा है एफबीआई, जिसको अभी कोई काम नहीं देता क्योंकि ये वर्ल्ड फेमस अभी नहीं हुआ है। इसके पास स्नेहा काम करने आई है, इसको भी डिटेक्टिव बनना है। तो अथरेया डिटेक्टिव वाली कॉस्ट्यूम और उनके बात करने का वे सब कुछ सिखा रहा है इसको। अब इसको एक डेथ का पता चला तो ये स्नेहा के साथ उसे इन्वेस्टिगेट करने गया। ये संजना की डेड बॉडी है जिसने खुद को शूट करके सुसाइड किया है। पर यहाँ की चीजें इन्वेस्टिगेट करके अथरेया ने पता लगाया कि संजना लेफ्टी थी, तो वो गन से खुद को राइट हैंड से कैसे मार सकती है। डिप्रेशन की जो मेडिसिन रूम में है वो भी वन ईयर पहले एक्सपायर हो चुकी है, तो ये लड़की डिप्रेशन में भी नहीं थी। फिर भी अगर इस मिडिल क्लास लड़की को सुसाइड करना भी होता तो फैन से लटक जाती, ऐसे गन क्यों खरीदेगी। अब पुलिस यहाँ आई और अथरे को केस सोल्व करने का इनाम उसके फेस पर दिया, क्योंकि अथरे बिना किसी की परमिशन के इस मर्डर सीन पर था, इसको यहाँ किसी ने नहीं बुलाया था, तो इनको यहाँ से भगा दिया गया। नेक्स्ट डे अथरे के पास एक और केस आया, मंदिर में चोरी का केस। पुलिस को दो लोगों पर शक है। अथरेया ने उनको अपनी बातों में घुमाया और चोर अपने डर और जल्द यहाँ से निकलने की हड़बड़ी में पकड़ा गया। फिर इसे इसका फ्रेंड सीरीज मिलने आया। ये अथरेया को अननोन डेड बॉडीज के बारे में बताता है। काफी टाइम से रेलवे लाइन के पास डेड बॉडीज मिल रही हैं। सीरीज खुद ये केस सोल्व करना चाहता है, पर अभी ये दूसरे कामों में बिजी है, तो ये अथरेया से इसमें हेल्प मांग रहा है। रेलवे का रूल है कि अगर 70 आवर्स में डेड बॉडी को लेने कोई नहीं आया तो उसका क्रिमिनेशन कर दिया जाता है। ऊपर से डेड बॉडीज ऐसी कंडीशन में मिलती है कि उनको पहचाना नहीं जा सकता, तो ये लोकल पुलिस बस फॉर्मेलिटी के लिए ऑटोप्सी रिपोर्ट बनवाते हैं और कोई डेथ का झूठा रीजन देकर केस क्लोज कर दिया जाता है। कभी कोई मिसिंग कंप्लेन आई ही नहीं इनकी, तो किसी ने भी इन डेड बॉडीज के बारे में पता लगाने की कोशिश नहीं की। पर अब अथरेया को फाइनली बड़ा केस मिल चुका है, ये इसको इन्वेस्टिगेट करेगा। अब पास्ट का एक सीन दिखाया जाता है जब अथरेया अपनी मोम की डेड बॉडी को देखने गया था, बट इसके मामा ने बॉडी का क्रिमिनेशन पहले ही कर दिया था, क्योंकि यहाँ के गांव वालों के अकॉर्डिंग आज पंचांग काल लगने वाला है, उसमें बॉडी को जलाना अशुभ होता है। तो इन्होंने अथरेया के आने का वेट नहीं किया। अथरेया के मामा बताए कि इसकी मोम हर साल के जैसे आदि महोत्सव में गई थी, वहाँ सर पर नारियल फोड़ने का रिचुअल है, तो इसकी मोम के सर पर भी नारियल फोड़ा गया था। तब तो आंटी ठीक थी, बट अब वो बेहोश हो गई। डॉक्टर ने बताया कि उनकी सर की नसें डैमेज हैं। फिर आंटी कोमा में चली गई और टू आवर्स बाद ही उनकी डेथ हो गई। अब प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है। यहाँ सीरीज ने वेंकटाचलम में रेलवे लाइन के पास मिली न्यू बॉडी के बारे में बता दिया। अथरे को वहाँ से थोड़ी दूर एक कार पार्क दिखी। अब ये बॉडी के पास गया तो वहाँ इसको पुलिस ने क्राइम सीन पर मौजूद होने के बेस पर अरेस्ट कर लिया। सिरीस और स्नेहा ने पुलिस को सच बताकर अथरे को छोड़ने को बोला, बट कोई फायदा नहीं हुआ। इनको कल बेल लेकर आना होगा। अब जेल में इसको और भी इनोसेंट और हरामी लोग मिले जो ऐसे ही पुलिस की लापरवाही की वजह से जेल में बंद हैं। तो अथरे ने उनके केसेस को सुना और उनको जमानत दिलाने को अपने डिटेक्टिव माइंड से आइडिया दे दिए। तभी इनकी सेल में एक अंकल आए, ये बहुत सैड है। अथरे ने इनकी भी हेल्प करने को बात करनी चाहिए। ये बताते हैं कि इनकी बेटी दिव्या सोशल वर्क करती थी, जैसे बच्चों को फ्री में किताबें बांटना। वो टू डेज पहले ओंगल किसी काम से गई थी। रात को दस बजे उसका कॉल इनके पास आया। वो बहुत डरी हुई थी और बोल रही थी कि वो लोग इसे जान से मार देंगे। फिर जब इन्होंने वहाँ मिसिंग कंप्लेन कराई तो इनको अपनी बेटी की डेड बॉडी मिली। बॉडी से साफ पता चल रहा था कि उसका रेप करके मर्डर किया गया है, बट पुलिस ने उसको सुसाइड बताया। इन्होंने वहाँ के पुलिस स्टेशन में कंप्लेन भी लिखाई, बट कोई फायदा नहीं हुआ। कोई इस केस को दबाने की कोशिश कर रहा है। इनको दिव्या का फोन भी मिला था। उसकी कॉल हिस्ट्री में उस रात तीन नंबर से उसे बार बार कॉल आ रहा था, तो इन्होंने उसके बारे में वहाँ की पुलिस को बताया। बट जब नेक्स्ट डे ये केस के बारे में पता लगाने गए तो पुलिस ने बोला कि मैं इनको कोई फोन नहीं दिया था। अब यहाँ कोई फंड का घोटाला हुआ है, तो उस झूठे केस में यहाँ की पुलिस ने इन्हें जेल में डाल दिया। अब इन्होंने वो तीन नंबर अथरे को दे दिए, इनको कल दूसरी जेल में शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो अथरे इनसे टू डेज के बाद वहाँ मिलने जाएगा। अब नेक्स्ट डे अथरे को बेल मिल गई। इसने स्नेहा के साथ उन थ्री नंबर्स के बारे में पता लगाना स्टार्ट किया। इनमें से दो नंबर अजय और हर्षा के हैं। इनका एड्रेस भी मिल गया है, बट थर्ड नंबर वर्धा का है। ना तो इसकी कोई फोटो मिली है ना ही एड्रेस। तो अभी ये दोनों हर्षा और अजय को फॉलो करने लगते हैं। अजय उसी कार ट्रेवल कंपनी के पास गया जो कार अथरे को उस वेंकटाचलम मर्डर सीन से थोड़ा दूर दिखी थी। फिर ये मॉर्चुरी भी किसी डेड बॉडी के बारे में पता करने गया और हर्षा ने मॉल में किसी आदमी से छिपकर एक पैकेज लिया। फिर उस डेड बॉडी वाली जगह कुछ सर्च करने भी गया, मे भी कोई सबूत मिटाने गया हो। फिर हर्षा और अजय एक जगह मिले। ये दोनों ही टेंशन में लग रहे हैं। अब तक इनका पीछा करने पर ये तो कंफर्म हो गया है कि ये उन डेड बॉडी से कनेक्टेड है। फिर कोइंसिडेंटली अथरे को दिव्या एक बस स्टॉप पर मिल गई। दिव्या जिंदा है, ये यहाँ अपने फादर के साथ है और इसके फादर वो जेल वाला बंदा मारुति नहीं है। तो अथरे अब जल्दी जेल में मारुति से मिलने गया, पर यहाँ तो कोई मारुति नेम से है ही नहीं। तो अथरे अब उसी पुलिस स्टेशन में गया जहाँ इसको लॉकअप में मारुति मिला था। ये इंस्पेक्टर बताया कि वो मारुति नहीं गोपालम था, दारू पीकर फाइट करने के केस में जेल में था। नेक्स्ट डे उसको छोड़ दिया गया था।
अब अथरे ओंगल पुलिस स्टेशन चेक करने गया कि कौन झूठ बोल रहा है, ये पुलिस वाले या वो गोपालम। यहाँ के पुलिस स्टेशन से पता चला कि इनको उस नाइट मेल डेड बॉडी मिली थी, फीमेल डेड बॉडी नहीं। और यहाँ दिव्या के नेम की कोई कंप्लेन रजिस्टर नहीं है। अब ये वापस आ रहे हैं, रास्ते में ब्रेक लेने को रुके तो न्यूज में पता चला कि किसी ने अजय का ब्रूटली मर्डर कर दिया है। उसके मर्डर वेपन चाकू पर अथरे के फिंगरप्रिंट मिले हैं, तो इसको यहाँ पुलिस ने अजय के मर्डर के इल्जाम में अरेस्ट कर लिया। अगर अथरे बोलता कि इसने कुछ नहीं किया तो कोई भी यकीन नहीं करेगा, क्योंकि इसने हर जगह अजय को फॉलो किया था, कोई भी इसे पहचान लेगा। अगर इसने कुछ भी बोला तो पुलिस इसको इंटरोगेट करने लग जाएगी। अब ये समझ चुका है कि किसी ने उन अनआइडेंटिफाइड बॉडीज के केस को दबाने को गोपालम के थ्रू अथरे को झूठी कहानी सुनाई और फिर इसे ही उन मर्डर्स के केस में फंसा दिया। अथरे अब इस केस को तो सॉल्व करके रहेगा। ये हर्षा के बारे में पता लगाने को बोलता है कि वो कहाँ है। जब इसने यहाँ हर्षा के घर गई तो वहां पता चला कि हर्षा का भी मर्डर हो चुका है। हर्षा और अजय दोनों के ही बॉडी पार्ट्स भी मिसिंग हैं। अथरे, अजय और हर्षा तीनों के घर पर ड्रग्स भी मिला है पुलिस को। तो अथरे के अगेंस्ट केस और स्ट्रॉन्ग बन चुका है। अब इसको बेल मिलना बहुत मुश्किल है। बट फिर अथरे ने सीरीज को बोला कि अजय के मर्डर के टाइम तो ये गोपालम से बात करने जेल गया हुआ था, तो वहां के सीसीटीवी में इसका फेस होगा, उस फुटेज के बेस पर इसे बेल कराए। इनको वर्धा को भी जल्दी ढूंढना होगा, उसकी भी जान खतरे में है। इनकी ये बातें यहाँ वामसी सुन रहा है, इसको अथरे पर थोड़ा ट्रस्ट होने लगा है। फिर नेक्स्ट डे अथरे को फाइव डेज की बेल मिल गई। ये अब उस कार एजेंसी के पास गया, वहां पता चला कि उस डे अजय का कुछ सामान इनकी गाड़ी में छूट गया था, वही लेने आया था वो। फिर ये मोर्चरी भी गए, उनसे पता चला कि अजय यहाँ ऑटोप्सी रिपोर्ट की कॉपीज मांगने को इनके पीछे पड़ा हुआ था। उस रिपोर्ट पर ऐसे डॉक्टर के साइन है जो इनके गवर्नमेंट हॉस्पिटल के है ही नहीं, तो ये बात अजय को नहीं दिखा सकते थे। अब ये उस मुस्लिम बॉय के पास गए जो हर्षा के साथ उस डेड बॉडी वाली जगह वेंकटाचलम में गया था। ये बताया कि हर्षा एक क्रिमिनोलॉजी स्टूडेंट है, वो उन अनआइडेंटिफाइड डेड बॉडीज को इन्वेस्टिगेट कर रहा था। उस डे ये वहाँ हर्षा की बाइक की चाबी ढूंढने गए थे। फिर ये अजय के घर पूछताछ करने गए। वहाँ अजय की वाइफ को इमोशनल करके पता लगाया कि क्या अजय ने इनको कोई पेपर वगैरह डेथ से पहले दिए थे, तो इन्होंने वो पेपर्स स्नेहा को दे दिए। उनसे पता चला कि अजय और हर्षा भी ओंगल उन डेड बॉडीज के बारे में ही पता लगाने गए थे। अब ये हर्षा के घर भी चेक करने गए, यहाँ कोई नहीं है, बस बाहर कांस्टेबल बैठा हुआ है। ये दोनों उसके जाने के बाद घर के अंदर गए। यहाँ इन्हें वो पैकेट मिला जो मॉल में एक आदमी ने हर्षा को दिया था। इसमें अथरे की डिटेल्स है। वो दोनों अथरे के बारे में पता लगा रहे थे, शायद इससे भी हेल्प लेते। फिर इसने यहाँ घर के अंदर अगेन अपना फोन लेने गई। बाहर गाड़ी में किसी ने अथरे पर अटैक कर दिया। अगर स्नेहा राइट टाइम पर वापस नहीं आई होती तो आज अथरे मर चुका होता। अभी ये यहाँ से निकल जाते हैं। फिर इनको वो इंस्पेक्टर मिला जो पुलिस स्टेशन में इनकी बातें सुन रहा था।
उसे अथरे पर ट्रस्ट है। अब अथरे इन्हें पूरी बात बताता है। फिर स्नेहा बताती है कि जिस आदमी ने हर्षा को वो पैकेज दिया था उसकी बाइक का नंबर सेवन से स्टार्ट होता है। फिर ये पुलिस स्टेशन साइन करने गया। यहाँ स्नेहा सेम वैसी ही बाइक देखी, पर नंबर प्लेट अलग थी। ये वाली बाइक कॉन्स्टेबल्स को गवर्नमेंट की साइड से दी जाती है, इसको कोई और यूज नहीं कर सकता। तो अब पुलिस रिकॉर्ड से सेवन नंबर से स्टार्ट ऐसी बाइक्स चलाने वालों की फोटोज में से उस बंदे को ढूंढ लिया। नारायण बताया कि हर्षा अथरे से मिलना चाहता था। उसने अथरे को उस डेड बॉडी के पास वेंकटाचलम में देखा था, तो इसने हर्षा को अथरे की डिटेल दी थी और इसको कुछ नहीं पता। ये सारा कुछ उन डेड बॉडीज का सच छिपाने को ही किया जा रहा है। तो अथरे इंस्पेक्टर को बोल के उस वेंकटाचलम वाली डेड बॉडी का पोस्टमार्टम कराने को बोलता है। एक बार डेथ का तरीका पता चल जाए तो शायद कोई क्लू मिले। अब यहीं पर एक आदमी अपनी बेटी की मिसिंग कंप्लेन लिखाने आया। ये वर्धा के फादर हैं। तभी इन्हें एक और डेड बॉडी मिलने की न्यूज मिली। जब वहां गए तो इन्होंने कंफर्म किया कि ये वर्धा ही है। इसकी हैंड पर बचपन से एक टैटू है। तभी यहाँ वंशी का सीनियर भी आया, वही इंस्पेक्टर जिसने अथरे को पहले अरेस्ट किया था। आज भी ये अथरे को इस डेड बॉडी के पास होने की वजह से गुस्सा करता है। अब तो अथरे भी इन पे चिल्लाता है कि अगर इन्होंने इन्वेस्टिगेशन की होती तो आज वर्धा जिंदा होती, इनकी वजह से मारी गई है वो। अब ये इंस्पेक्टर गुस्से में अथरे की बेल एप्लीकेशन रिजेक्ट कराने को कोर्ट में अप्लाई कर देता है। अब ये यहाँ से जा रहे थे, तभी इनको पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चला कि उस डेड आदमी की डेथ ना तो सुसाइड से थी ना ही मर्डर, वो नेचुरल डेथ से मरा है। उसके पीछे अजय हर्षा दो लोग मारे गए हैं। अब अथरे की जान खतरे में है, ये नेचुरल डेथ कैसे हो सकती है? अब इनको एक आदमी पर शक हुआ, वो भी अथरे को तब से फॉलो कर रहा है जब से अथरे बेल पर बाहर आया था। अब ये बॉबी से पूछताछ करते हैं। ये बताता है कि ये डिटेक्टिव है, ये भी उन डेड बॉडीज को इन्वेस्टिगेट कर रहा था। फिर इसको एक आदमी का कॉल आया और बोला कि उस मर्डर के पीछे अथरे का हाथ है। तब से ये अथरे को फॉलो करने लगा। मतलब अब वे लोग अथरे को जान से मारकर इसके मर्डर का इल्जाम बॉबी के ऊपर लगा देते। अब अथरे को याद आता है कि वो डेड बॉडी रेलवे लाइन के पास मिली थी, वर्धा की बॉडी भी रेलवे लाइन के पास मिली और वो भी जिस बॉडी से इन्वेस्टिगेशन करना स्टार्ट किया था वो भी रेलवे लाइन के पास ही मिली थी। तो ये अब अपने फ्रेंड सीरीज से सारी अननोन डेड बॉडीज की लोकेशन की लिस्ट निकलवाता है। उससे पता चला कि लास्ट सिक्स मंथ में 54 अनआइडेंटिफाइड डेड बॉडीज मिली हैं और उनमें से 24 रेलवे लाइन के पास से मिली है। मतलब कोई इन डेड बॉडीज को मालगाड़ी से बाहर फेंक रहा है। पैसेंजर ट्रेन से तो डेड बॉडी फेंकना पॉसिबल नहीं है। ये काम रात को किया जाता होगा। इनकी डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु बॉर्डर खत्म होने के बाद दूसरी स्टेट में है, तो पॉसिबल है कि ये डेड बॉडीज तमिलनाडु से लाई जा रही हैं। स्टेट का बॉर्डर क्रॉस होते ही पुलिस स्टेशन बदल जाता है, तो यहाँ की पुलिस उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पाती।
फिर इनको एक मालगाड़ी का पता चल गया जो नाइट में इस रूट से दिल्ली जाती है। वामसी ने पता लगाया कि तमिलनाडु के बॉर्डर की सिटी चेन्नई में तो कोई डेड बॉडी मिसिंग की कंप्लेन नहीं है। इसका मतलब है कि डेड बॉडीज आरंभकम एक छोटे से रेलवे स्टेशन पर ट्रेन में रखी जाती हैं, बड़े स्टेशन पर पॉसिबल नहीं है। इसी स्टेशन पर मालगाड़ी कुछ टाइम के लिए हमेशा रुकती है। तो अब इनको आगे की डिटेल आरंभकम में ही मिलेगी। ये वही जाने लगते हैं, बट तभी किसी ने अथरे को गोली मार दी और भाग गए। हॉस्पिटल गए तो पता चला कि अथरे का ही प्लान था ये, इसको कोई गोली नहीं लगी है, वो फेक बुलेट्स थी। इसने खुद पर अटैक का प्लान बनाया ताकि उन क्रिमिनल्स को लगे कि ये हॉस्पिटल में है और ये आराम से आरंभकम जाकर इन्वेस्टिगेट कर पाए। अब तक उस वेंकटाचलम वाली डेड बॉडी को फिंगरप्रिंट से आइडेंटिफाई कर लिया गया था। ये आदमी गुजरात में मर्डर केस का प्राइम सस्पेक्ट था। पता नहीं ये केस और कितनी स्टेट्स के बीच कनेक्टेड है। अभी तो ये आरंभकम रेलवे स्टेशन पर आ गए। यहाँ इस स्टेशन के बोर्ड पर गोपालम की फोटो दिखी। वही आदमी जो अपनी बेटी दिव्या की मर्डर की झूठी कहानी अथरे को सुनाया था। ये बंदा नाटक कंपनी में काम करता था। अभी नाटक कंपनी तो बंद हो गई, बट यहाँ से इनको गोपालम का एड्रेस मिल गया। अब ये गोपालम को पकड़ते हैं और उसको मारकर सच निकलवाते हैं। ये बंदा नाटक कंपनी बंद होने के बाद इलीगल काम में लग गया था। इसको कोई कॉल पर ऑर्डर दिया करता था। इसका काम कुछ डेड बॉडीज को स्टेट बॉर्डर पर ले जाकर जलाने का होता था। इस काम से इसे बहुत पैसे मिलते थे। पर फिर एक दिन इनको फॉरेस्ट पुलिस ने देख लिया तो काम कुछ डेज के लिए बंद करना पड़ा। पर फिर से उस आदमी का कॉल आया। इस बार इनका काम डेड बॉडीज को एक वैन के पास लाना था। वहां से एट आवर्स के बाद वापस डेड बॉडी लेकर उसे पैक किया जाता था और फिर मालगाड़ी में चढ़ाकर स्टेट क्रॉस करके कहीं भी गिरा देते थे। इसे नहीं पता था कि डेड बॉडीज कहाँ से आती हैं और वैन में वो लोग एट आवर्स तक उन डेड बॉडीज का क्या किया करते थे। पर फिर कुछ टाइम बाद डेड बॉडीज ज्यादा आने लगी थी और इसको ये भी पता चल गया कि डेड बॉडीज कहाँ से आ रही है। जिन लोगों की नेचुरल डेथ होती थी ये उनके रिलेटिव्स को अपनी बातों में फंसाते थे कि ये डेड बॉडी का अंतिम संस्कार काशी में करेंगे, वहां पर अंतिम संस्कार होने से मोक्ष मिलता है, आत्मा स्वर्ग जाती है। इनको डेड बॉडी को जल्द से जल्द वैन के पास लाना होता था। तो ये रिलेटिव्स को झूठी कहानी सुनाते थे कि नाइट में अंतिम संस्कार नहीं करना चाहिए, सुबह सुबह अगर अंतिम संस्कार हो गया तो मोक्ष मिलेगा, कल का दिन अच्छा नहीं है, आज ही करना पड़ेगा, जल्दी इन्हें डेड बॉडी हैंड ओवर कर दें। रिलेटिव्स खुद काशी नहीं जा सकते थे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होने की वजह से, तो इनको दे देते थे। ये बॉडी ले जाने से पहले एक पूजा भी करते थे और डेड बॉडी को ताबीज बांध देते थे, जिससे लोगों का इन पर और विश्वास पड़ने लगा था। तभी अथरे को अपनी मोम की डेथ याद आती है। तब भी ऐसे ही कोई रीजन की वजह से इसके गांव जाने से पहले ही इसकी मोम का अंतिम संस्कार कर दिया गया था। ये लास्ट टाइम उनको देख भी नहीं पाया था। अब ये अपने मामा से सच पूछता है कि उस नाइट इतनी जल्दी अंतिम संस्कार क्यों किया गया था, तो ये बताते हैं कि उन्होंने आंटी की डेड बॉडी को काशी भिजवाया था। अब अथरे के लिए ये केस पर्सनल बन चुका है। इसकी मोम की डेड बॉडी को भी ऐसे ही किसी रेलवे लाइन पर फेंक दिया गया होगा।
अब अथरे को थोड़ा सोचने पर याद आता है कि इसको मर्डर केस में फिंगरप्रिंट से फंसाया गया था। अगर किसी और बॉडी ऑर्गन को चोरी किया तो पकड़े जा सकते हैं, बट फिंगरप्रिंट्स की चोरी का किसी को पता नहीं चलेगा। तो वे लोग वैन में फिंगरप्रिंट्स ही निकालते होंगे, इसके लिए ही उन्हें बॉडी जल्द से जल्द चाहिए होती होगी। फिर अथरे उस पोस्टमार्टम वाले डॉक्टर से बात करके पता लगाता है कि वो वेंकटाचलम वाले बॉडी की नेचुरल डेथ कब हुई थी और गुजरात का वो मर्डर कब हुआ था। तो पता चला कि डेथ मर्डर से पहले हो चुकी थी। कोई मरा हुआ आदमी पाँच दिन बाद गुजरात में मर्डर कैसे कर सकता है? ये लोग फिंगरप्रिंट्स बेच रहे हैं। इन फिंगरप्रिंट्स की हेल्प से किसी भी क्राइम सीन को घुमाया जा सकता था। फेक वोटर आईडी बनाई जा सकती है। टेररिस्ट भी पासपोर्ट वगैरह बनाने में यूज कर सकते हैं। अजय और हर्षा को कोई तो क्लू मिल गया था जिसकी वजह से उनका मर्डर प्लान हुआ। अब ये वापस आकर वामसी और स्नेहा को हर्षा और अजय के कॉलेज जाकर उनका पास्ट पता लगाने को बोल रहा है और खुद अजय के घर मिले उनकी इन्वेस्टिगेशन के पेपर्स और उस डेड बॉडी के सामान को स्टडी कर रहा है। इन दोनों अनआइडेंटिफाइड डेड बॉडीज के हाथ पर ताबीज बना हुआ था। गोपालम ने बताया था कि ये बॉडी ले जाने से पहले रिलेटिव्स को पागल बनाने को पूजा किया करते थे, तो मे बी ये ताबीज उसी देवी माता वाली कंपनी का लोगो हो। तो अथरे ने बॉबी से ऐसे पूजा वाले काम करने वाली देवी माँ की एजेंसीज के नाम निकालने को बोला। उधर हर्षा और अजय के कॉलेज से पता चला कि हर्षा, वर्धा और अजय तीनों फ्रेंड्स थे और इन्होंने एक प्रोजेक्ट पर साथ में काम किया था। प्रोजेक्ट था कि धर्म की आड़ में कैसे अपराध होते हैं। वे लोग डेड बॉडीज के बारे में जान गए थे, इसलिए उन्हें मार दिया गया था। बट फिर बॉबी की बातों से याद आया कि कोई भी डेड बॉडीज की मिसिंग कंप्लेन नहीं लिखाता था, क्योंकि उनको पता होता था कि डेड बॉडी को काशी में जला दिया गया होगा। पर वर्धा की मिसिंग कंप्लेन लिखाई गई थी और वर्धा के हाथ का वो बचपन का टैटू जो उसकी डेड बॉडी पर भी मिला था, वो कॉलेज फोटो से कैसे गायब हो गया? ये वर्धा और उसका बाप ही इन सब के पीछे है। अजय और हर्षा ने अपने क्रिमिनोलॉजी स्टडी की नॉलेज को अच्छे काम में यूज किया और वर्धा ने गलत काम में। अब ये लोग अपनी ब्लैक मनी को वाइट करने को कोई तो डोनेशन या पूजा वगैरह का काम किया करते होंगे, तो उन पूजा वाली एजेंसी से वर्धा के एनजीओ का पता चल गया। बट जब तक ये लोग वहां गए, वो बाप बेटी वहां से भाग चुके थे। अथरे ने लोकेशन को देखते ही पता लगा लिया कि यहाँ तीन लोग थे और वे राजस्थान गए हैं, क्योंकि कल यहाँ बारिश हुई थी और कीचड़ में तीन लोगों के पैरों के निशान हैं। बारिश के बाद सबूतों को जलाकर भागे हैं वे, पर आग अभी भी ठंडी नहीं हुई है, तो मे बी वे अभी वन आवर पहले यही थे। यहाँ कोई गाड़ी के टायर के निशान भी नहीं है, मतलब वे पास वाली रेल से ही भागे हैं। वो ट्रेन इनको राजस्थान ही ले जा सकती है। तो अब अथरे अपनी टीम के साथ राजस्थान गया और उन बाप बेटी को पकड़ लिया। अब यहीं पर मूवी की हैप्पी एंडिंग हो गई। I hope कि आपको मूवी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसके अलावा हमारी एक और फ्री सर्विस है जहाँ पर आप शॉपिंग में भी अच्छा खासा पैसा बचा सकते हो। इसमें बस आप लोगों का ही प्रॉफिट है। इसके बाद एक वीडियो प्ले होगी, उसको एंड तक देखना, आपको सब समझ आ जाएगा।
हे गाइस, ऑनलाइन शॉपिंग तो आप लोग करते ही होंगे, बट अगर वो शॉपिंग और भी ज़्यादा सस्ते में हो जाए, मैंने खुद ये रियलमी का हेयर ड्रायर ओनली 444 रुपीज़ में बुक किया है। इसी के साथ ही साथ इधर आपको smartphone, smart watch, TV, shoes, clothes बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में मिलेंगे, जो कि लिमिटेड टाइम के लिए आपकी फेवरेट शॉपिंग प्लेटफॉर्म पर आती है, वो हम आपको बताएंगे। सो, ज्वाइन करने के लिए प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कीजिए। रजिस्टर करने के बाद सर्च करें सेव पैसा, देन ये रहा ग्रुप। अब आप ज्वाइन हो जाइए और ग्रुप में ज़रूर एक्टिव रहिए लिमिटेड डील्स को ग्रैब करने के लिए। ये डिस्क्रिप्शन के लिंक से भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। सो, जल्दी ग्रुप ज्वाइन करें और ऑफर्स को ग्रैब करें।